हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका CIVILS EDUCATION में। Set number practice set number छः करेंगे आज घटना चक्र टॉ सीरीज का PET एग्जाम के लिए। पांच प्रैक्टिस सेट हम लोग कर चुके हैं, प्लेलिस्ट में पड़े हुए हैं वीडियो, ठीक है, आप लोग वहाँ पर जाके देख लीजिएगा। आइए इनका जल्दी जल्दी से रिवीजन कर लीजिए। पहला प्रश्न है, किन तीन वेदों को संयुक्त रूप से वेद त्रयी कहा जाता है? वेद त्रयी कह लीजिए या फिर सिर्फ त्रयी कह लीजिए। ऋग्वेद, सामवेद और यजुर्वेद को त्रयी बोला जाता है। सी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। दूसरा प्रश्न है, पुष्यमित्र शुंग द्वारा मारे जाने वाला अंतिम मौर्य शासक कौन था? मौर्य साम्राज्य के बाद शुंग साम्राज्य की स्थापना हुई थी। मौर्य साम्राज्य का अंतिम शासक बृहद्रथ था, बी ऑप्शन, ठीक है। तीसरा प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस शासक को भारत का नेपोलियन कहा जाता है? एक इतिहासकार हैं, एक हिस्टोरियन है, विंसेंट स्मिथ। इन्होंने अपनी बुक में समुद्रगुप्त को भारत का नेपोलियन की संज्ञा दी। बी ऑप्शन सही हो जाएगा। प्रसिद्ध चीनी यात्री ह्वेनसांग ने किस सम्राट के शासनकाल के दौरान भारत की यात्रा की थी? एच से ह्वेनसांग याद रखें और एच से हर्षवर्धन याद रखें। ह्वेनसांग ने भारत के ऊपर एक किताब लिखी थी जिस किताब का नाम है सी यू की। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन दिल्ली के लोधी राजवंश का अंतिम शासक था? दिल्ली में कितने वंशों ने काम किया? पांच राजवंशों ने काम किया, जिसमें से पहली डायनेस्टी स्लेव डायनेस्टी यानी गुलाम वंश, खिलजी वंश, तुगलक वंश, सैयद वंश और सबसे लास्ट लोधी वंश। इसके बारे में पूछा गया है। फिर इसके बाद मुगल साम्राज्य आ जाता है। लोधी वंश का अंतिम शासक इब्राहिम लोधी था, जो सिकंदर लोधी का बेटा था, ठीक है, ये ऑप्शन राइट हो जाएगा। इसके शासन का जो समय था वो 1517 से 1526। 1526 में आप लोग जानते हैं यहाँ पे बाबर की एंट्री हो जाती है, है ना, मुगल साम्राज्य में। चलिए छठवां प्रश्न है, मुस्लिम लीग की स्थापना कब की गई थी? 1906। आसान सा क्वेश्चन है। मुस्लिम लीग की स्थापना ढाका में की गई थी और जो पहले अध्यक्ष थे वो आगा खां थे, ठीक है। सातवां प्रश्न है, निम्न में से कौन संताल विद्रोह का एक नेता था? इसका टाइम बहुत इंपॉर्टेंट होता है, पूछा जाता है अक्सर। 1957 के जस्ट पहले ये विद्रोह हुआ था, 1855 से 1856। मैचिंग में बहुत पूछता है। संताल विद्रोह को जो लीड कर रहा था वो सिद्धू और कानू कर रहे थे, ठीक है। बी ऑप्शन यहाँ पर राइट हो जाएगा। यहाँ पे ऑप्शन इतने ईजी दिए हैं कि आप लोग वैसे भी इसको लगा लेते हैं। आठवां प्रश्न है, स्वतंत्रता आंदोलन में भाग लेने वाले वेस्ट बंगाल के क्रांतिकारी की पहचान करें। खुदीराम बोस वेस्ट बंगाल के थे, मिदनापुर से बिलोंग करते थे, मुजफ्फरपुर बमकांड में इनको फांसी दे दी गई थी, ठीक है। चलिए नौवां प्रश्न है, बारदोली किसान सत्याग्रह का नेतृत्व किसने किया था? शुरुआत गुजरात में की गई थी 1928 में, वल्लभ भाई पटेल द्वारा ही लीड किया गया था। और यहीं पे इस सत्याग्रह की सफलता के बाद महिलाओं द्वारा वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि दी गई थी, ठीक है। दसवां प्रश्न है, किस नेता ने हमें सी आर फॉर्मूला दिया? यहाँ पे सी आर से सी आर दास मत लगा देना, ठीक है। सी आर से यहाँ पे मतलब है राजगोपालाचारी। इस फॉर्मूले में इंडियन नेशनल कांग्रेस और मुस्लिम लीग में समझौते की बात की गई थी, ठीक है।
सी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। ग्यारहवां प्रश्न है, नॉर्वे की राजधानी क्या है? कैपिटल ऑफ नॉर्वे क्या है? ओस्लो हो जाएगा। रोम इटली की कैपिटल है, ओटावा ये कनाडा की कैपिटल है और ब्यूनस आयर्स ये अर्जेंटीना की कैपिटल है। ठीक है, चलिए बारहवां प्रश्न है, साढ़े बयासी डिग्री ईस्ट देशांतर लॉन्गिट्यूड की बात कर रहे हैं, भारत के लिए क्यों महत्वपूर्ण है? ये तो हमारा इंडियन स्टैंडर्ड टाइम है ना, जो इलाहाबाद के नैनी से होकर गुजरता है। एक तरह से इसको भारत की ग्रीनविच लाइन बोल सकते हैं आप। भारत का जो स्टैंडर्ड टाइम है वो उसी से मेजर किया जाता है। ठीक है, 82 एंड हाफ ईस्ट लॉन्गिट्यूड से। बी ऑप्शन यहाँ पर राइट हो जाएगा। तेरहवां प्रश्न है, 2011 की सेंसस के अनुसार भारत की लिटरेसी रेट कितनी थी? 73%, ये ऑप्शन राइट है। 14 है, हीराकुंड बांध किस राज्य में स्थित है? उड़ीसा हो जाएगा। ये भारत का सबसे लॉन्गेस्ट डैम है, लॉन्गेस्ट, लंबाई में सबसे ज़्यादा है। ये महानदी रिवर पर बना हुआ है। मल्टी हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट की तरह काम करता है। 15 है, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य नेपाल के साथ अपनी सीमा साझा नहीं करता? उत्तर प्रदेश की तो बहुत बड़ी सीमा साझा होती है, बिहार की भी होती है, पश्चिम बंगाल की भी होती है, असम तो बीचों बीच में फंसा हुआ है ना। डी ऑप्शन राइट हो जाएगा। सोलहवां प्रश्न है, भारत के कॉन्स्टिट्यूशन में किस अमेंडमेंट के अंतर्गत जीएसटी कर लगाया गया था? 1 जुलाई 2017 याद रखें लागू हुआ था। और एक कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट नंबर था 101 माह। ठीक है, सी ऑप्शन राइट हो जाएगा। जीएसटी को इंट्रोड्यूस किया गया था 2017 में। सत्रहवां प्रश्न है, एक रुपये के नोट पर किसके हस्ताक्षर होते हैं? एक रुपये के नोट पर सेक्रेटरी के सिग्नेचर होते हैं, भारतीय वित्त सचिव के। अठारहवां प्रश्न है, प्रथम वित्त आयोग फाइनेंस कमीशन के चेयरमैन कौन थे? कई बार पढ़ते रहते हैं इसको, तो स्टैटिक क्वेश्चन है। फाइनेंस कमीशन का गठन आर्टिकल 280 में उल्लिखित है। पहले चेयरमैन थे केसी नियोगी और अभी जो फाइनेंस कमीशन चल रहा है वो पंद्रहवां चल रहा। यहाँ पे अध्यक्ष कौन है? एन के सिंह। इनको भी याद रखें, एन के सिंह। उन्नीसवां प्रश्न है, प्रधानमंत्री एस बी वाई का विस्तारित रूप क्या है? सुरक्षा बीमा योजना। ए ऑप्शन राइट है। 2015 में इस योजना को लॉन्च किया गया था। ट्वेंटी है, पंडित दीनदयाल उपाध्याय उन्नत कृषि शिक्षा योजना का उद्देश्य क्या है? उद्देश्य तो उन्होंने योजना के नाम में ही बताया है, कृषि शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए। सी ऑप्शन हो जाएगा। 2016 में लॉन्च किया गया था। चलिए नेक्स्ट कीजिए। 21 में निम्नलिखित में से किस आर्टिकल में भारत को इंडिया भी कहा गया है? आर्टिकल 1 पढ़ते होंगे आप लोग। आर्टिकल 1 में क्या लिखा हुआ है? इंडिया दैट इज़ भारत, यानी भारत अर्थात इंडिया। तो आर्टिकल 1 में इंडिया को भारत बोला गया। 22 किस फंडामेंटल राइट के तहत कानून के नज़र में सभी लोग समान हैं? आप लोग राइट टू इक्वालिटी पढ़ते हैं, समानता का अधिकार, 14 से 18।
मौलिक अधिकार, फंडामेंटल राइट, पार्ट कौन सा है? थर्ड है, आर्टिकल बारह से पैंतीस। ठीक है, सी ऑप्शन यहाँ पर राइट हो जाएगा, समता का अधिकार। ट्वेंटी थ्री है, निम्नलिखित में से कौन भारत के पूर्व राष्ट्रपति हैं? राजीव गांधी, इंदिरा गांधी और लाल बहादुर शास्त्री, ये कभी प्रेसिडेंट के पद पर नहीं रहे। और डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद साहब तो ये तो पहले राष्ट्रपति हैं। प्रेसिडेंट का जिक्र कहाँ पे है? कॉन्स्टिट्यूशन में, आर्टिकल 52 में। भारत का एक राष्ट्रपति होगा, आर्टिकल 52। आर्टिकल 53 में बताइए जल्दी से, यहाँ पे दो सब क्लॉज हैं, 53 वन और 53 टू। 53 सब क्लॉज वन में लिखा हुआ है कि कार्यकारी शक्तियाँ जो होती हैं, एग्जीक्यूटिव पावर जो होती हैं, वो राष्ट्रपति में निहित होंगी। और आर्टिकल 53 सब क्लॉज टू में लिखा हुआ है कि आर्म फोर्सेज जो होती हैं उनका जो चीफ कमांडर है वो राष्ट्रपति होगा। आर्टिकल 61 में इनका महाभियोग की प्रक्रिया का जिक्र है। और आर्टिकल 72 यहाँ पे क्या है, यहाँ पे पार्डनिंग पावर होती हैं, क्षमादान की शक्तियाँ होती हैं। आर्टिकल 123 से ये क्या करते हैं, ऑर्डिनेंस को पास करते हैं, अध्यादेश जारी कर सकते हैं। और आर्टिकल 143 सुप्रीम कोर्ट से कोई भी इंफॉर्मेशन सीख कर सकते हैं, मंगा सकते हैं, मांग सकते हैं। ठीक है, चलिए 24 है, लोकसभा स्थगित करने का अधिकार किसे है? ये शक्ति आर्टिकल 85 के तहत राष्ट्रपति के पास है। ठीक है, सत्रों का अवसान कर सकता है राष्ट्रपति। स्थगन की बात हो चाहे वो विघटन की बात हो, दोनों राष्ट्रपति के पास शक्तियाँ हैं। 25 है, निम्नलिखित में से किस राज्य ने सर्वप्रथम पंचायती राज अपनाया था? राजस्थान, नागौर जिला पढ़ते रहते हो, 1959। पंचायती राज व्यवस्था को किसने रिकमेंड किया था? एक कमेटी का नाम आप लोग याद रखें, बी आर मेहता साहब, बलवंत राय मेहता। 26 है, यहाँ पे पूछा गया है कि कारों की हेडलाइट में कौन सा लेंस प्रयोग किया जाता है? हेडलाइट्स में कॉनकेव लेंस का यूज किया जाता है। ठीक है, अवतल लेंस। 27 है, एसी को डीसी में बदलने के लिए किस युक्ति का प्रयोग किया जाता है? एसी से डीसी में कन्वर्ट करने वाली डिवाइस को बोला जाता है रेक्टिफायर, सी ऑप्शन। ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को क्या बोलते हैं? सूखी बर्फ, ड्राई आइस को बोला जाता है। डी ऑप्शन सही हो जाएगा। 29 है, शरीर में किस विटामिन की कमी के कारण क्वाशरकोर हो जाता है? प्रोटीन की कमी के कारण। ये बच्चों में होता है, ठीक है, बच्चों में। थर्टी में पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन सा मांसाहारी पादप है? कार्निवोरस प्लांट के बारे में पूछा गया है। इसको तो कई बार देखे होंगे, fly trap, Venus fly trap, A option. चलिए थर्टी वन कर लीजिए, इसको सिंपली सॉल्व कर लीजिए। 200 का इस तरफ गुणा कर दीजिए, उस तरफ अंडर रूट में क्वेश्चन मार्क की जगह एक्स रख दीजिए, 50 से 200 काट दीजिए, 4 हो गया, ये कितना हो गया 24, और ये अंडर रूट एक्स है, एक्स यानी यहाँ पे क्वेश्चन मार्क है, तो क्वेश्चन मार्क की जगह पूछा गया था क्या होगा, तो इसका स्क्वायर कर दीजिए आप, तो ये अंडर रूट हट जाएगा, तो चौबीस का स्क्वायर पाँच सौ छिहत्तर हो जाएगा। यहाँ पे एक्स की वैल्यू निकल के आ जाएगी या फिर क्वेश्चन मार्क की वैल्यू निकल के आ जाएगी, है ना, बी ऑप्शन राइट हो जाएगा। चलिए यहाँ पे पूछा गया है एक व्यक्ति अपनी आय का ट्वेंटी फाइव परसेंट बचत करता है, अगर उसकी आय में ट्वेंटी परसेंट की वृद्धि हो जाती है और उसकी बचत समान रहती है तो उसके व्यय में कितना प्रतिशत की वृद्धि होगी। तो यहाँ पे आय मान लीजिए आप सौ रुपये आय मान लीजिए इसकी, ठीक है, पच्चीस परसेंट बचत करता है, ये पच्चीस सेविंग हो गई, तो इसका फिर खर्चा कितना हो गया, खर्चा सेवेंटी फाइव रुपये हो गया, ठीक है, ये एक्सपेंडिचर हो गया। दूसरे केस में क्या कह रहे हैं, अगर उसकी आय में बीस परसेंट की वृद्धि हो जाती है, पहले आय सौ रुपये थी, बीस परसेंट की वृद्धि हो गई तो ये एक सौ बीस हो गया। और कह रहा है उसकी बचत समान रहती है, यानी बचत पच्चीस रुपये अब भी है, तो अब यहाँ पे एक्सपेंडिचर कितना हो गया, एक सौ बीस से पच्चीस घटा दीजिए तो ये आपका बचेगा नाइन्टी फाइव। अब खर्चा नाइन्टी फाइव हो गया, पहले पचहत्तर था अब नाइन्टी फाइव हो गया। यही पूछा है कि ये वृद्धि कितनी हो गई। तो वृद्धि के लिए कैसे निकालते हैं, बड़ी संख्या से छोटी संख्या घटानी होती है और ये वैल्यू बड़ी हुई चाहिए आपको, वृद्धि पूछा है ना, तो ये वैल्यू बड़ी हुई कब आएगी, जब आप छोटी संख्या से भाग देंगे। और इसमें इन दोनों में छोटी संख्या कौन सी है, नाइन्टी फाइव में और सेवेंटी फाइव में, सेवेंटी फाइव से भाग दीजिए तो वृद्धि आ जाएगी। छोटी संख्या से भाग देंगे तभी ना बड़ी संख्या आएगी ये, तो वही वृद्धि हो जाएगी। तो ये twenty upon seventy five into hundred, तो ये पच्चीस थी पचहत्तर हो गया, ये पच्चीस चौको सौ हो गया, यानी अस्सी बटे तीन आंसर हो गया, ठीक है, हो जाएगा। तो यहाँ पे क्या है, ऑप्शन देख लीजिए, ये लिखा हुआ है एट्टी बाई थ्री, ये ऑप्शन राइट है। चलिए थर्टी थ्री, यहाँ पे सिंपल आपको फॉर्मूला दिख रहा होगा, यहाँ पे दो संख्याएं सेम है, यहाँ पे दो संख्याएं सेम है, और ये ए बी लिखा हुआ है, यानी ये ए स्क्वायर हो गया है ना, ए बी स्क्वायर हो गया और ये ए बी हो गया, और यहाँ पे तीन संख्या सेम है तो ये ए क्यूब हो गया, और यहाँ पे तीन संख्या सेम है, ये बी क्यूब हो गया। इसको मैंने ऐसे लिख दिया, ठीक है। अब हम लोग A cube plus B cube का फॉर्मूला जानते हैं। A cube plus B cube होता है A plus B into A square plus B square minus A B, है ना। तो ये ऊपर का और ये नीचे का पूरा कट जाएगा, ये से कैंसिल हो गया, बचा one upon A plus B. तो वन लिखा, ए की जगह कितना है seven five three plus B की जगह कितना है टू फोर्टी सेवन, तो ये एक बटे हज़ार हो गया, सी ऑप्शन राइट हो गया। चलिए थर्टी फोर है, एक संख्या और उसके तीन पाँचवें यानी तीन बटे पाँचवां भाग के मध्य अंतर दो सौ चौहत्तर है, जैसा लिखा है वैसा लिख लीजिए। एक संख्या एक्स हो गई, दूसरी संख्या इसका तीन बटे पाँच है, तो ये थ्री एक्स बाई फाइव हो गया, इसका अंतर दो सौ चौहत्तर दे रहा, तो यहाँ पर हमने अंतर कर दिया दोनों संख्याओं का बराबर टू सेवेंटी फोर कर दिया। तो पहले यहाँ से एक्स की वैल्यू फाइंड आउट कर लीजिए, तो ये टू एक्स अपॉन फाइव बराबर टू सेवेंटी फोर हो जाएगा, है ना।
एलसीएम ले लिया और घटा दिया, तो यहाँ पे एक्स की वैल्यू आ जाएगी टू सेवेंटी फोर के बराबर है two seventy four into five upon two. यहाँ से दो से दो सौ चौहत्तर कट जाएगा, दो एकम दो, दो तीन छः, दो सात चौदह इंटू फाइव। एक सौ सैंतीस का पाँच में गुणा करेंगे तो छः सौ पचासी आ जाएगा। अब पूछा है उस संख्या का ट्वेंटी परसेंट क्या है, एक्स की वैल्यू छः सौ पचासी आई, इसका ट्वेंटी परसेंट निकाल दीजिए। ट्वेंटी परसेंट कितना हो जाएगा, ट्वेंटी परसेंट का मतलब है इसका एक बटे पाँच भाग, तो सीधा पाँच से डिवाइड कर दीजिए तो वन थर्टी सेवन आ जाएगा। ठीक है, चलिए थर्टी फाइव देखिए। एक पंक्ति में बैठे चार विद्यार्थियों में से अंतिम तीन विद्यार्थियों का औसत बीस वर्ष है और प्रथम तीन विद्यार्थियों का औसत इक्कीस वर्ष है। यहाँ पे चारों का नाम दे दिया ए बी सी डी। अब यहाँ पे लिखा हुआ है प्रथम तीन विद्यार्थियों का औसत इक्कीस वर्ष है, तो जो लिखा है भाई यहाँ पे लिख लिया, औसत इक्कीस वर्ष कर दिया। औसत यही होता है ना, कुल अपॉन संख्या। तो यहाँ पे शुरुआत के तीन विद्यार्थियों का औसत आयु पता चल गया, ये हो गया तीन, ये छः, तिरसठ हो गया। दूसरे केस में क्या बोल रहे हैं, अंतिम तीन व्यक्तियों का विद्यार्थियों का औसत आयु बीस वर्ष है। अंतिम कौन हो गए, बी सी डी हो गए, तो यहाँ पे B plus C plus D upon three बराबर ये ट्वेंटी हो जाएगा। अभी कह रहे हैं प्रथम विद्यार्थी की आयु छब्बीस वर्ष है, तो यहाँ पे एक समीकरण में बस वैल्यू पुट करना है। प्रथम विद्यार्थी पहले समीकरण में है, ए की वैल्यू पता है ट्वेंटी सिक्स है, तो यहाँ से हम लोगों को बी प्लस सी की वैल्यू पता चल जाएगी। तिरसठ से हम घटा देंगे ट्वेंटी सिक्स, तिरसठ माइनस ट्वेंटी सिक्स, तो ये थर्टी सेवन आ जाएगा, है ना। ये थर्टी सेवन किसकी वैल्यू आई, दूसरे और तीसरे विद्यार्थी का योग आया। अब यही बी प्लस सी आप यहाँ पर रख दीजिए, बी प्लस सी आप यहाँ पर रखेंगे तो डी की वैल्यू आ जाएगी, है ना। और डी की वैल्यू पूछी है, अंतिम विद्यार्थी की आयु पूछा है, साठ में से आप सैंतीस वर्ष घटा दीजिए तो कितना बचा, ट्वेंटी थ्री बचा। ये ऑप्शन राइट हो जाएगा। ठीक है, तो ये पैंतीस क्वेश्चन रिवाइज कीजिए, बाकी पैंतीस हम लोग करेंगे कल इसी टाइम पे। चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया।